हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel open study area पर। आइए देख लेते हैं बिहार BPSC TRE 3.0 के लिए भाषा अर्हता यानी कि क्वालीफाइंग पेपर जो कि 30 अंकों का आपके सामने होगा और उसमें आपको हर हाल में 9 अंक प्राप्त करने होंगे। इस बार भाषा अर्हता को किसी भी रूप में शून्य नहीं किया जाएगा, इसलिए यह वीडियो आपके लिए मस्ट इंपॉर्टेंट होगा। शुरू से अंत तक हम लोग 30 क्वेश्चन इसमें देखेंगे। हमारा टारगेट होगा 15 प्लस स्कोरिंग जो ही करेंगे वो आसानी पूर्वक जो है एग्जाम में क्वालीफाइंग पेपर को आसानी पूर्वक कुछ ही 5 से 6 मिनटों में क्रैक कर लेंगे। तो बने रहिए आप हमारे साथ। यदि चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि भाषा अर्हता से संबंधित यानी क्वालीफाइंग पेपर लैंग्वेज पेपर से संबंधित जो अगर आपको ई बुक चाहिए तो जो ये स्क्रॉल हो रहा है नंबर हमारे इस चैनल पर, इस चैनल पर उस पर जा कर के आप इसको पचास रुपये में खरीद सकते हैं हमारे व्हाट्सअप नंबर पर आप व्हाट्सअप करके। पहला प्रश्न है, देखेंगे हम लोग 1 से 8 नंबर तक क्वेश्चंस जो है BPSC TRE की अगर बात करें 2.0 की बात करें, अगर 1.0 की भी बात करें तो इन सभी में दोस्तों याद रखिएगा कि क्वेश्चंस जो है वह इसी लेवल के पूछे गए थे और बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें से लिए भी गए होंगे। तो पहला प्रश्न होगा कि आपको 1 से लेकर के 8 तक में अंग्रेजी के क्वेश्चन और उसके बाद 9 से लेकर के 30 तक 22 क्वेश्चन होंगे हिंदी के। कुल मिलाकर के आपको 9 अंक हाजिर करना है। प्रश्न है, Mister Obama is dash European, choose the correct article. तो dash Mister Obama is dash European, यानी कि अगर आप आंसर जानते हैं तो इसका आंसर फटाफट कमेंट कर दीजिएगा कि इसमें ए का प्रयोग करेंगे, एन का प्रयोग करेंगे, दी का प्रयोग करेंगे, more than one of the above या नन ऑफ द एबव, इसमें से किस आर्टिकल का प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे ओबामा यूरोपियन को जब लिखेंगे तो इस समय हमारे पास जो दिखाई दे रहा है ई तो है, उस हिसाब से अगर आप बी चुन रहे हैं तो मुझे लगता है कि आप गलत चुन रहे हैं, क्योंकि यूरोपियन को हम लोग जब लिखेंगे तो यूरोपियन लिखा जाएगा, दिखाई दे रहा है। तो ई होने के बावजूद भी इसमें हम लोग ऑप्शन नंबर ए नहीं डाल सकते हैं, बल्कि यहाँ पर जो होगा Mister Obama is an European नहीं, ए यूरोपियन हम लोग कर देंगे। अर्थात यूरोपियन ऐसे नहीं लिखाता है बल्कि ऐसे लिखाता है। तो यहाँ पर ई तो है लेकिन इसका प्रोनाउंसिएशन you की तरह हो रहा है, यही कारण है कि इसमें हम लोग ए का प्रयोग करेंगे। Mister Obama is dash European, a European, याद रखेंगे, एन यूरोपियन नहीं करिएगा। आगे बढ़ते चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, which is known as a modal verb in given below. निम्नलिखित में से कौन सा है जो है आपके पास मॉडल वर्ब है? तो याद रखेंगे can, could, may, more than one of the above इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि कैन, कुड और मे जो होता है ये सबके सब मॉडल वर्ब के अंतर्गत आते हैं। यदि दूसरे का ऑप्शन नंबर आपने चुना है more than one of the above तो इसका सही आंसर आपने आपका हो जाएगा एक अंक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा नंबर Newton discovered the laws of gravitation, choose the correct tense. याद रखेंगे Newton discovered the law of gravitation, यानी कि न्यूटन ने खोज किया था ग्रेविटेशन का, गुरुत्वाकर्षण का। इसमें करेक्ट टेंस जो है कौन सा प्रयोग किया गया है। तीसरे का यदि ऑप्शन नंबर ए यानी तीसरे का ऑप्शन नंबर बी आप चुनते होंगे पास्ट सिंपल टेंस, तो इसका सही आंसर हो जाएगा Newton discover the laws of the gravitation, choose the correct tense. इसमें सबसे पहले पास्ट सिंपल टेंस का प्रयोग किया गया है। तीसरे का ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, प्रश्न कहता है कि the most appropriated end to name name of the given word. याद रखेंगे जो मस्ट अप्रोप्रिएटेड नेम एंड जो होगा इसमें से इसका एंड जो नाम दिया गया है इसमें से गिवन बिलो, इसमें से जो भी चीज़ें आपके पास दिया गया है तो उसको आपको चुनने हैं। The most appropriated end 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 to name of the given below, यहाँ पे एंड नेम नहीं बल्कि एंटोनेम हो जाएगा। याद रखिएगा the most appropriated antonym यहाँ पर चुनने की कोशिश करना है आपको, जो है एंटोनेम इसमें बताने हैं, विपरीत शब्द बताने हैं। सबसे पहले ऑप्शंस लिखा गया इनरिच। इनरिच का मतलब होता है, याद रखेंगे, बढ़ना। याद रखेंगे तो बढ़ना का निम्नलिखित में से कौन जो है वह विपरीत वर्ड वाला प्रश्न है, वर्ड वाला अर्थ वाला ये यहाँ पर वर्ड्स दिए गए हैं, ये जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले द मस्ट अप्रोप्रिएटेड एंटोनेम आपको चुनने हैं। तो एनरिच का, एनरिच का मतलब क्या बताया, बढ़ाना, तो उसका जो है क्या तो खाली करना या फिर घटाना, ये सब होना चाहिए। तो घटाने के सेंस में कुछ नहीं दिया गया है, लेकिन एक ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पर डिफ्लेट जो दिखाई दे रहा है उस डिफ्लेट के अनुसार इसका मतलब होता है खाली करना। तो एनरिच का मतलब होता है बढ़ाना, तो वहीं पर डिफ्लेट का मतलब होता है खाली करना। ऑप्शन नंबर सी अगर आपने भी चुना है तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है select the most appropriated synonym of the given word. यहाँ पर एलिजेंट लिखा गया है, तो इस बार साइनोनेम आपको चुनना है, यानी समानार्थक शब्द इसमें से चुनना है। तो सबसे पहले जो आवश्यक इस चीज़ की है कि हम लोग जानने की कोशिश करेंगे select the most appropriated synonym of the given below, यानी कि इस वर्ड का साइनोनेम चुनना है। तो एलिजेंट का मतलब सुंदर होता है, एलिजेंट का मतलब क्या होता है, सुंदर। सुंदर का विपरीत जो है वर्ड इनमें से कौन सा होगा, तो सुंदर का विपरीत वर्ड होगा। पांचवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर आपके पास हो जाएगा सी, यानी कि ग्रेसफुल यह हो जाएगा। याद रखेंगे साइनोनेम्स एलिजेंट का जो होता है उसको सुंदर बोलते हैं, और ग्रेसफुल का मतलब होता है यानी कि आपको ग्रेसफुल मतलब उत्साहित करने वाला या बेहतर से बेहतर इसका अर्थ होता है। तो इस प्रकार से पांचवे का ऑप्शन नंबर सी आपने भी चुना है तो बिल्कुल आंसर सही हो जाएगा। आइए छठा नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा। I am sure I am your best friend, यहाँ पर लिखा गया I am your best best friend, तो choose the correct question tag of the sentence. तो I am your best friend, इसमें आपको बेहतर जो है क्वेश्चन टैग को चुनने की जरूरत है। तो सबसे पहले देखिएगा ये क्वेश्चन जो है ये अफर्मेटिव है, तो अफर्मेटिव का नेगेटिव बनाएंगे, लेकिन एम को जो है हम एमंट नहीं बल्कि आरंट करते हैं, और उसके बाद यह का सब्जेक्ट लगा देंगे। तो देखिएगा कि एम आई या इज़ आई वाज सी, क्या इसमें से होगा? सही आंसर हो जाएगा छठे का option number E, none of the above, यानी इनमें से कोई सा सही नहीं है क्योंकि यहाँ पर आरंट आई होना चाहिए जो कि यहाँ पर नहीं दिया गया है। छठे का सही आंसर ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। आप देख रहे हैं open study area YouTube channel. सातवां नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा। प्रश्न कहता है सातवें नंबर में ध्यान से देखिएगा, कहता है कि select the correctly spelled word, यानी निम्नलिखित में से कौन सा जो है वह बेहतर यानी कि सही का सही लिखा गया है। कंस्ट्रक्शन जो है मुझे लगता है ये गलत लिखा गया है, ठीक है। और उसके बाद डिस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन डिस्ट्रक्शन ये दोनों के दोनों गलत लिखा गया है, लेकिन रिपीटेशन सही लग रहा है, यानी कि सातवें का ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। रिपीटेशन जो है सेलेक्ट करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है। आठवां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है और प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। आठवें नंबर क्वेश्चन कहता है, गौर से देखिएगा, प्रश्न कहता है I shall help you, choose the correct passive voice of the of this sentence. प्रश्न कहता है आई शैल हेल्प यू, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, choose the correct passive voice of this sentence, इस सेंटेंस का पैसिव वॉइस क्या है? आठवें का सही आंसर हो जाएगा, यानी कि I will help by helped by you, ये मुझे लगता है कि गलत हो जाएगा। You will helped by me, ये भी गलत है। You will being helped by me, ये भी गलत है। इसका सही आंसर होगा you will be helped by me, याद रखेंगे you will be helped by me, जो कि कहीं पर नहीं दिया गया है। नन ऑफ द एबव इसका राइट आंसर हो जाएगा। आठवें का ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। अब तक आठ क्वेश्चनों में से कितने जवाब आपने दिए हैं, फटाफट आंसर कमेंट करके बताइए। फटाफट आप अपना स्कोर कमेंट करके बताइए कि आखिर <clears throat> कितना सही हो पाया है। देखिएगा आज थोड़ा सा मुश्किलात वर्ड्स जो है इधर उधर फिसल रहा है, तो इसके लिए हम आपसे माफ़ी चाहेंगे, हम आगे से इसका ध्यान रखेंगे। लैंग्वेज टू में आपको हिंदी और हिंदी पूछे जाते हैं। इसमें आठ से लेकर के तीस नंबर तक क्वेश्चंस होंगे क्रम संख्या से, जिसमें से आप कुल मिलाकर के हिंदी और अंग्रेजी मिलाकर के कम से कम आपको तीस नौ अंक लाने ही होंगे। राष्ट्रभाषा निम्नलिखित कौन सी है? निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रभाषा है? सरकारी कामकाज की भाषा को राष्ट्रभाषा कहेंगे, संविधान स्वीकृत भाषा को राष्ट्रभाषा कहेंगे, बहुसंख्यक देशवासियों द्वारा प्रयोग की जाने वाली भाषा को राष्ट्रभाषा कहते हैं। और आगे देखेंगे, उपर्युक्त में से एक से अधिक सही है, कोई सही नहीं है, तो बहुसंख्यक देशवासियों के द्वारा प्रयोग की जाने वाली भाषा को हम सभी राष्ट्रभाषा के नाम से जानते हैं। यह प्रश्न हाल ही फिलहाल में बिहार सक्षमता एग्जाम्स में तीन तीन दिन पूछा गया है, तीन दिन लगातार पूछे गए होंगे और लास्ट दिन भी यह प्रश्न था। आगे देखते हैं, खड़ी बोली का उद्भव अपभ्रंश के किस रूप से में हुआ है? तो खड़ी बोली का उद्भव अपभ्रंश के किस रूप में हुआ? दसवें का सही आंसर हो जाएगा, ये सौर सेनी का उत्तरी रूप है। तो खड़ी बोली का उद्भव अपभ्रंश के किस रूप में माना जाता है? दसवें का ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों बहुत मेहनत करने के बाद एक वीडियो आपके लिए तैयार करता हूँ और उसमें भी आप लोग देख लेते हैं, बिना सब्सक्राइब किए हुए, बिना वीडियो को लाइक किए हुए आगे निकल जाते हैं। यही कारण है कि हम डीमोटिवेट हो जाते हैं और डीमोटिवेट होने की वजह से हम लगातार वीडियो नहीं डाल पाते हैं। यदि आप चाहते हैं कि लगातार हम वीडियो बनाते रहें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए और लाइक करके अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए।
डीमोटिवेट मोटिवेट करने की अगर आप कोशिश करिएगा तो उस कंडीशंस में जो होगा हम वीडियो आप लोग के लिए अपलोड उपलब्ध नहीं करा पाएंगे हिंदी और इंग्लिश का, हम जो है gk gs बनाने लगेंगे। इसलिए थोड़ा सा मोटिवेट कीजिए और क्वेश्चंस को आगे आपके फ़ायदे के लिए है तो आप मोटिवेट करेंगे, हम कार्य लगातार करते रहेंगे। ग्यारहवां प्रश्न है, अयोग्यवाह कहा जाता है। अयोग्यवाह निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो विसर्ग को अयोग्यवाह कहते हैं, अर्थात अन और अह जो होते हैं अयोग्यवाह के दो ठो रूप होते हैं। आगे बढ़ते चलते हैं। बारहवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि पत्र में अपरिचितों को संबोधित करने के लिए उपयुक्त शब्द है। तो पत्र में उपयुक्त जो अपरिचित लोग होते हैं उनको जो है संबोधित करने के लिए आप कौन से शब्द का प्रयोग करेंगे? सही आंसर है कि प्रिय महोदय, श्रीमान, आदरणीय, याद रखेंगे उपर्युक्त में से एक से अधिक आंसर सही है, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं, अगला नंबर क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। प्रश्न कहता है निम्नलिखित में शब्दों का सही संयोजन कौन सा है? तो निम्नलिखित में शब्दों का विषम संयोजन कौन सा है? तो निम्नलिखित में से शब्दों का विषम संयोजन जो कि वर्ड है और उसका रूप, यानी कि वह किस रूप का वर्ड है और वर्ड कौन सा है, कहाँ पर सही नहीं मिलाया गया है, ये प्रश्न आपसे पूछा गया है। तेरहवां नंबर प्रश्न आपके सही सामने देख लीजिएगा। रस्सी जो है एक तद्भव शब्द है। बिल्कुल मुझे लगता है कि रस्सी जो है वह तद्भव शब्द रूप है या नहीं, मुझे लगता है देख लेते पहले। लीची तुर्की शब्द है, सरकारी फारसी शब्द है, उपर्युक्त में से एक से अधिक ये नहीं। हाँ, रस्सी जो है तद्भव शब्द है, ये मुझे लगता है कि नहीं है। तो याद रखेंगे रस निम्नलिखित में शब्दों में से विषम संयोजन कौन सा है? तो रस्सी एक तद्भव शब्द नहीं है। तेरह का ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं, चौदह नंबर क्वेश्चन है कि कोई आदमी उसे मार रहा था, इस वाक्य में विशेषण छांटिए। कोई आदमी उसे मार रहा था, इस वाक्य में विशेषण निम्नलिखित में से कौन सा है? चौदह का ऑप्शन नंबर सी रहा उसका सही आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, प्रश्न को ध्यान से देखिए। यह लड़का गवैया है, इस वाक्य में यह कैसा विशेषण है? प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करते जरूर चलिए, वीडियो को लाइक करते चलिए और अधिक से अधिक संख्या में जो मतलब वन थाउजेंड प्लस इसका लाइक आपके लिए जाने चाहिए, याद रखिएगा। यह लड़का गवैया है, इस वाक्य में यह कैसा विशेषण है? याद रखेंगे पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी, यह एक प्रकार का सार्वनामिक विशेषण का रूप लेता है। आप देख रहे हैं open study area YouTube channel. आगे बढ़ते चलते हैं, सोलहवां नंबर क्वेश्चन है, अरे जरा इधर तो आ, वाक्य में कौन सा अव्यय है? अरे जरा इधर तो आ, वाक्य में कौन सा अव्यय है, आपको कमेंट करके बताने हैं। जल्दी से जल्दी आप इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। यदि आप लाइव सेशंस देख रहे हैं, प्रतिदिन आठ बजे हमारा क्लास आपके लिए उपलब्ध हो पाता है BPSC शिक्षक भर्ती के लिए। अरे ज़रा इधर तो आओ, वाक्य में कौन सा अव्यय प्रयोग किया गया है? सोलहवें का सही आंसर है, इसमें विस्मयादि बोधक अव्यय का प्रयोग किया गया है। सोलहवें का ऑप्शन नंबर बी अगर आपने भी चुना है तो बिल्कुल आंसर सही है। सत्रह नंबर प्रश्न है, स्वतंत्र सत्ता धारण न करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो वह सभी शब्द जो स्वतंत्र रूप से धारण नहीं करते हैं, अपना स्वतंत्र सत्ता धारण नहीं करते हैं, ऐसे शब्दों को निम्नलिखित में से क्या कहेंगे? सत्रह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऐसे शब्दों को हम यौगिक के नाम से जानते हैं। अठारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही है? निम्नलिखित में से वह कौन सा युग्म है जो बिल्कुल आपको सही नजर आते हैं? अठारहवें का सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुनि मुनियों, या प्राण प्राणों गलती है, दर्शन दर्शनों गलती है, लेकिन मुनि मुनियों यह युग्म जो है बिल्कुल सही है। अठारह का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी आप सभी के लिए। आगे बढ़ते चलते हैं, ये रहेगा उन्नीस नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर। अनुज शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए आप किस प्रत्यय का प्रयोग करेंगे? तो अनुज शब्द को स्त्रीवाचक बनाना है, आप इसमें से किस प्रत्यय का उपयोग करेंगे? याद रखेंगे उन्नीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। याद रखेंगे अनुज में जो है ऑप्शन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, अनुज शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए इनमें से कौन सा प्रयोग करेंगे? तो अनुज में मुझे लगता है कि आप प्रयोग करेंगे, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी इसका हो जाएगा, अनुज प्लस अनुजा यानी कि अनुजा, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी इसका प्रयोग करेंगे, अनुजा मतलब इसका प्रयोग करेंगे, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर, गलती से मिस्टेक हो गई। आगे बढ़ते चलते हैं, प्रति प्लस छवि के मेल से बने शब्द का चयन कीजिए। प्रति प्लस छवि के मेल से निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बनेगा? बीसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रति छवि का निर्माण हो जाएगा। बीस का ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भानुदय में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? भानुदय में प्रयुक्त होने वाली संधि निम्नलिखित में से है कौन सी? आपको कमेंट करके बताना है। भानुदय में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? तो भानु प्लस उदय यानी कि भानु उ और उ मिल रहा है। इक्कीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह दीर्घ संधि बन जा रहा है, यानी कि हर्षऊ का दीर्घ यहाँ पर हो रहा है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। बाईस नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि भाई बहन में कौन सा समास है? प्रश्न है भाई बहन में कौन सा समास है? बाईस का सही आंसर है भाई बहन में द्वंद्व समास प्रयोग हुआ है। बाईस का ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं, तेईस नंबर क्वेश्चन के पास हैं और बहुत नज़दीक है। अपना स्कोर जरूर काउंटिंग करते चलिए और वीडियो के अंत में जब ये सेशन खत्म हो जाएगा आप अपना स्कोर और अपने ज़िले का नाम ज़रूर हमें कमेंट कर दीजिए। और यदि आप सबसे हाईएस्ट स्कोर वाले होते हैं ईमानदारी पूर्वक तो अगले वीडियो में आपकी कमेंट को हम अपने वीडियो में फ्लैश जरूर कराएंगे। इसलिए अपने शहर का नाम और आप कितना स्कोर कर रहे हैं ज़रूर हमें कमेंट कर दीजिए। अपने बारे में कुछ लिखिए, पढ़ करके बड़ा मज़ा आता है। अगर तुम अपने व्यवहार से इतने डैश हो तो फिर तुम्हें चिंता किस बात की है? अगर तुम अपने व्यवहार से इतने डैश हो तो फिर तुम्हें चिंता किस बात की करनी है? तो संतुष्ट है, उचित है, व्यवहारिक हो। तेईस का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यदि अगर तुम अपने व्यवहार से संतुष्ट है तो तुम्हें चिंता किस बात की हो जाएगी? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन है 24 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जो गर्भ की थैली से जन्म लेता है उसको क्या कहेंगे? वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द जो है प्रयोग हुआ है। यहाँ पर हिंदी का प्रश्न आप देख रहे हैं। प्रश्न है कि जो गर्भ की थैली से जन्म लेता है उसे निम्नलिखित में से क्या कहेंगे? 24 का ऑप्शन नंबर सी यराजू के नाम से जानते हैं, जरायुज के नाम से जानेंगे, यानी कि जो गर्भ की थैली से जन्म लेता है उसको जरायुज के नाम के नाम से जानते हैं। 24 का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। ये रहेगा 25वां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, जिसके पास कुछ न हो क्या कहलाता है? जिसके पास आपको कुछ न दिखाई दे, कुछ न हो, वो निम्नलिखित में से क्या कहलाएगा? 25वें का सही आंसर हो जाएगा उसको अकिंचन के नाम से जानेंगे। जिसके पास कुछ न हो उसे क्या कहेंगे? उसे अकिंचन के नाम से जानेंगे। 25 का ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये रहेगा 26 नंबर क्वेश्चन, जो लोक में संभव न हो। प्रश्न है जो लोक में संभव न हो उसे क्या कहेंगे? उसको पनोहर कहेंगे, अलौकिक कहेंगे, परामर्थी कहेंगे या उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो सही आंसर है 26 का ऑप्शन नंबर बी अलौकिक कहेंगे। जो लोक में संभव नहीं हो उसे हम और आप अलौकिक के नाम से जानते हैं। 26 का option number B right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जो कुछ भी करने के लिए निर्णय न ले सकता हो उसे क्या कहेंगे? जो कुछ भी करने के लिए निर्णय नहीं ले सकता हो उसको निम्नलिखित दिए गए ऑप्शनों में से किस नाम से जानेंगे? राइट आंसर हो जाएगा 27 नंबर प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए, उसको किंग कर्तव्य विमूढ़ का के नाम से जानेंगे। जो कुछ भी करने के लिए निर्णय नहीं ले सकता उसको किंग कर्तव्य विमूढ़ के नाम से हम सभी जानेंगे। 28 नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि नाक का बाल होना। 28वां नंबर प्रश्न स्क्रीन पर है कि नाक का बाल होना निम्नलिखित में से किसका सही आंसर हो जाएगा? तो नाक का बाल होना, अत्यंत प्यारा होना, 28 का ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नाक का बाल होना, अत्यंत प्यारा होना इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, 29 नंबर प्रश्न है कि वह वकील हमारा मुकदमा सही ढंग से लड़ने की अपेक्षा हम हमें खेल खिला रहा है। वह वकील हमारा मुकदमा सही ढंग से लड़ने की अपेक्षा हमें खेल खिला रहा है। इसमें इसका अर्थ क्या हो जाएगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा? परेशान कर रहा है, बहकाना, समय नष्ट कर रहा है, उपर्युक्त में से एक से अधिक या फिर उपर्युक्त में से कोई सही नहीं है। दिए गए प्रश्न का सही आंसर 29 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कि वह हमें परेशान कर रहा है, सिर्फ हमें आगे पीछे तारीख पे तारीख बुला रहा है। अगला क्वेश्चन है, भागते भूत की लंगोटी भली, इस मुहावरे का अर्थ निम्नलिखित में से क्या हो जाएगा? भागते भूत की लंगोटी भली, जो मिल गया वही बहुत है, नष्ट होते सामान को जितना बचा लिया जाए वही बहुत है, चोर को चाहे जैसे भी पकड़ो वह सही है। उपयुक्त में से एक से अधिक सही है, उपयुक्त में से कोई सही नहीं है। तो भागते भूत की भूत की लंगोटी भली, तीसरे का सही आंसर हो जाएगा जो मिल गया वही बहुत है। उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे खासे स्कोर जरूर किए होंगे। अपना स्कोर और अपने शहर का नाम अपने बारे में ज़रूर कुछ लिखिएगा। शुक्रिया, मिलते हैं कल इसी समय पर भाषा के क्वेश्चनों के साथ, क्वालीफाइंग पेपर 30 नंबर के साथ। जय हिंद।